साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथियों यूपी ट्रिपल एस सी जो lekhpalbharti है, जो अभी भर्ती चल रही है प्रेजेंट में, उसकी ज्वाइनिंग के बारे में बात करेंगे और जो अभी नई भर्ती आने वाली है उसके बारे में बात करेंगे डिटेल में। ठीक है साथियों, अब देखो lekhpalbharti की ज्वाइनिंग न करने बहुत सारे लोग हैं जो अठारह पचासी में इनका सिलेक्शन हुआ है लेकिन ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, उसके कारण मैं आपको बता देता हूँ। दो तीन कारण तो मेरे को स्पष्ट लोगों ने बताए और उनके द्वारा बताए गए, वो ये हैं कि हमारा किसी अन्य भर्ती में मतलब रनिंग में नहीं था, हमें मालूम नहीं था हम कि होगा कि नहीं होगा, लेकिन अब प्रेजेंट में हमारे पास जॉब मिल गई है, किसी को बयालीस सौ, किसी को छियालीस सौ ग्रेड पे की, किसी को अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की अच्छी पोस्ट में, जैसे के बी एस में हो गया किसी का, किसी का सी जी एल में हो गया, तो उन्होंने अब ये भर्ती को ज्वाइन नहीं कर रहे हैं और ये सीट एकदम से खाली जा रही है। ठीक है साथियों, और जो खाली जाने का सिलसिला है जो आपकी लेखपाल में सा आठ हज़ार के समथिंग में ही है, तो आठ हज़ार के समथिंग में कम से कम जो पोस्ट खाली जा रही हैं आपकी, वो आप मान के चलिए एक हज़ार पोस्ट सीधी सीधी खाली जा रही है साथियों। ठीक है साथियों, तो ये मैंने पहले भी बताया था, हज़ार ग्यारह सौ पोस्ट खाली जा रही हैं आपकी, और फिर बता रहा हूँ आपको ये कम से कम आठ हज़ार में से हज़ार ग्यारह सौ पोस्ट खाली जा रही हैं। ठीक है, लड़के ज्वाइन नहीं करेंगे, लड़कियाँ ज्वाइन नहीं करेंगी, जिनका कहीं अंत हो गया है, कहीं अलग हो गया है, तो वो ज्वाइन नहीं करेगा, सीधी बात यह है। ठीक है साथियों, तो कम से कम एक हज़ार से लेकर ग्यारह सौ पोस्ट खाली जा रही हैं इसमें आपकी लेखपाल में। अब बा-, साथियों बात करते हैं जो हम पहले जो अभियान चलाया था आपको डी बी स्किप वाला, और बहुत सारे बड़े-बड़े यूट्यूबर अपने आप को भगवान खुदा समझते हैं, पता नहीं क्या लोग सोचते हैं कि हमसे ज़्यादा कोई जानता नहीं है, यही आयोग के सचिव अध्यक्ष हैं और पता नहीं कैसी बात करेंगे, देखो हमने बताया वो ही हो गया, ये हो गया, वो हो गया, एक भी मतलब डी we skip नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। लेकिन मैंने उस दिन नोटिस भी डाली थी आपको, किसी ने आर टी आई से मतलब जवाब मांगा था आयोग से कि कितने लोगों ने डी वी कराया और कितने लोग मतलब प्रेजेंट थे इस प्रकार से। तो इस आर टी आई में बिल्कुल ये स्पष्ट हो गया कि कम से कम पाँच हज़ार प्लस लोगों ने, लगभग छः हज़ार लोगों ने डी we skip किया था। तो अब उन लोगों के मुंह पे तमाचा है, उन लोगों के अपने ऊपर थप्पड़ मारे हैं खींच के कान पे कि ये समझना वाली बात है कि ये लोग कह रहे थे कि एक भी डी we skip नहीं हुआ, एक भी डी we skip नहीं हुआ, फालतू की बात बनाई जा रही है। तो डी we skip ये कहाँ से हो गया, मैं अभी दिखाऊंगा आपको सारी चीज़ें। और साथियों डी we skip लोगों ने किया, आप उनका शुक्रिया तक अदा नहीं कर रहे और दूसरे मतलब उनको गाली टाइप की दे रहे हो, तो ये अच्छी बात नहीं थी, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा लॉट था यू पी एस आई का, जिन लोगों ने डी we skip किया, और भी लोग थे जिन्होंने डी we skip किया था। ठीक है, और हमारे चैनल की तरफ से उन लोगों को हर बार शुक्रिया अदा किया गया, और हम फिर कहते हैं कि आपको तहे दिल से शुक्रिया है साथियों जो आपने डी we skip किया इतनी बड़ी मात्रा में। और आप इस चीज़ का प्रमाण देखो, अब बात वही होती है कि आदमी ये सोचता है कि इतना कट ऑफ चलेगी तो डी we skip नहीं हुआ है, तो इसका मतलब नहीं है। कट ऑफ अगर डी we skip नहीं होता तो कितनी जाती सोचो ये चीज़ की। अब तो आर टी आई के रिप्लाई के बारे में मैं दिखाता हूँ आपको, बताता हूँ waiting list की बाद में बात। देखो साथियों, किसी ने आर टी आई डाली होगी, अपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नंबर वो हम छुपा दिया गया है, उससे कोई मतलब नहीं है मेरा। और अंतर्गत सूचना उपलब्ध कराने का अनुरोध किया गया है। उक्त अनुरोध के क्रम में बिंदुवार सूचना निम्नवत है। बिंदु संख्या एक से तीन, अब देखो यहीं पर सारी चीज़ मिल जाएंगी आपको। बिंदु संख्या एक से तीन के संबंध में अवगत कराना है कि विज्ञापन संख्या एक परीक्षा 2022 राजस्व लेखपाल परीक्षा ये इतने इतने करा गया है। और जैसे जनरल की कट ऑफ तिरासी पॉइंट पच्चीस, ई डब्ल्यू एस की कट ऑफ इक्यासी पॉइंट पच्चीस और अन्य पिछड़ा वर्ग की कट ऑफ इक्यासी पॉइंट पच्चीस है। बिंदु संख्या दो के संबंध में अवगत कराना है, यही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उक्त परीक्षा में अर्हता अभिलेख परीक्षण में कुल बाईस हज़ार सात सौ चौवन अभ्यर्थी उपस्थित हुए थे। अभिलेख परीक्षण मतलब डीवी में। अब एक बात बताओ मेरे को, पहले दो बार कट ऑफ आई और तीसरी बार तो पूरा रिजल्ट रिवाइज हो गया था, तो ये समझो कि लगभग उनतीस हज़ार इसमें लोगों ने डीवी के लिए बुलाए गए थे। पहले सत्ताईस हज़ार चार सौ तैंतीस थे, उसके बाद सोलह सौ बढ़े, फिर उसके बाद रिवाइज कब हुआ है तो फिर बढ़ गए थे, अब इतने आए थे। अब इसको मैं तेईस हज़ार मानता हूँ, ठीक है, पूरा सात हज़ार चौवन को मैं तेईस हज़ार मानता हूँ। अब खुद ही आप अंदाज़ा लगाइए कि इसमें कितने लोगों ने डीवी स्किप कर दिया। तो ऐसे अगर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो छः हज़ार आएगा, बस सीधी बात है, छः हज़ार आएगा कि नहीं आएगा। अब लगाओ छः हज़ार कोई नंबर छोटा नंबर है क्या? आपको क्या लगता है कि ये छः हज़ार जो नंबर है कि इतना छोटा नंबर लग रहा है आपको कि छः हज़ार लोगों ने डीवी स्किप ना किया होता तो इस भर्ती का हाल क्या हुआ होता, ये समझो आप। छः हज़ार लोगों ने डीवी स्किप किया है साथियों। हाँ ये ज़रूर है कि जो लास्ट में जो कट ऑफ आई थी उसमें ज़्यादा लोगों ने डीवी किया, किया लगभग फिफ्टी परसेंट, तो पाँच हज़ार लोगों ने तो पहले भी डीवी स्किप हुआ किया था, ठीक है। तो आप अंदाज़ लगाइए कि अगर ये डीवी स्किप ना हुआ होता तो इसकी कट ऑफ कम से कम पिचासी गई होती। और ये अंदाज़ा किसी को भी नहीं था, कोई कितना भी अपना अपने आप को तुर्रम खां समझे, कुछ भी समझे, कोई मतलब नहीं है। और ये कट ऑफ जाने का कोई भी लेना देना नहीं था। और आज फिर मैं दावे से कह रहा हूँ, अगर ईमानदारी से भर्ती होती तो अस्सी से ऊपर कट ऑफ नहीं जाती इसकी, ठीक है साथियों। तो आप कुछ भी समझते रहो, कुछ भी करते रहो, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन ये ईमानदारी से भर्ती नहीं हुई, सीधी बात ये है। पिचासी कट ऑफ जाती कम से कम अगर ये लोग डीवी स्किप ना करते। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है कि डीवी स्किप आपको अन्य भर्तियों में भी कराना है, ठीक है, जिससे आपकी कट ऑफ थोड़ी सी गिरे। और उन लोगों के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ना है, फालतू में दावे करते रहते हैं कि ये मैंने कर दिया वो मैंने कर दिया, उससे कोई लेना देना नहीं है। रियलिटी को समझो आप। अगर ये बाईस हज़ार सात सौ चौवन लोग हैं, अगर उनतीस हज़ार में से इतने लोगों ने डीवी कराया तो लोगों ने डीवी स्किप किया है कि नहीं किया है? तिरासी पॉइंट पच्चीस कट ऑफ जब गई है। और अगर डीवी सारी करा लेते इफेक्टिव वाले भी, तो भैया डीवी की कट ऑफ कहाँ कहाँ जाती है, तुम समझो कि फाइनल कट ऑफ कहाँ जाती है, ठीक है साथियों। तो आपको ये सोच के चलना है कि कितने लोगों ने डीवी स्किप कर दिया, लगभग छः हज़ार लोगों ने। आप समझ लो छः हज़ार लोग डीवी स्किप करना कम नहीं होता है। इसमें अगर डीवी स्किप के लिए अभियान नहीं चलाया जाता ना, तो एक आध हज़ार लोग ही डीवी स्किप करते, उससे ज़्यादा डीवी स्किप करने की कोई मतलब ही नहीं था डीवी स्किप करते। लेकिन लोगों ने सुना, समझा, मजबूरी समझी कि हाँ भाई नौकरी बड़ी मुश्किल से लगती है। और ये भी सच्चाई है कि कुछ लोगों ने डीवी कराया भी, वो, वो अब ज्वाइन नहीं कर रहे हैं, ठीक है साथियों, दोनों ही बातें हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों ने जेन्युइन तरीके से डीवी स्किप किया है और उनका हमारा चैनल उनका शुक्रगुजार है कि आपने DVskip किया, कुछ ना कुछ तो नंबर घटे हैं उससे, इतना बात तो मान के आप चलिए। दूसरा साथियों, waiting list की बात करते हैं। बार बार waiting list का मुद्दा बहुत तेज़ी से उठ रहा है कि भैया waiting list आनी ही चाहिए, और मैं हमेशा से कह रहा हूँ शुरुआत से इसमें कि waiting list आनी ही चाहिए, क्योंकि waiting list इसलिए आनी चाहिए कि कोई जैसे कट ऑफ गई है तिरासी पॉइंट पच्चीस, ठीक है, और किसी के तिरासी अंक भी हैं जिसका कट ऑफ में नंबर नहीं है, मतलब फाइनल में लिस्ट में नंबर नहीं है, तो उसके लिए तो भैया मरना है, सीधी बात है, सुसाइड हो गया उसके लिए। और अब, अब एक और चीज़ देखो, नंबर इतने भी हैं लेकिन डेट ऑफ बर्थ डीओबी की वजह से कोई लोग बाहर हो गए, तो बताओ इनका तो भाई नुकसान हो ही गया ना, उनके लिए तो पूरा सुसाइड हो गया। तो आप इस चीज़ को समझो कि इसकी waiting list आनी ही चाहिए, सीधी बात यह है। और जो भर्ती वैकेंसी खाली रह जाती है वो ऐड नहीं होती है वहाँ जाके, ये बात समझ लेना। इसमें जो नई भर्ती आ रही है सैंतालीस सौ दिखा रहे हैं, ये ऐड नहीं हो रही है उसमें जाके, ये भर्ती का कोई लेना देना नहीं है। और इसका देखो waiting list आएगी कब, मैं ये बता देता हूँ। waiting list जब आएगी, जहाँ सारे बच्चे ज्वाइन कर लेंगे, एक महीने बाद इसका डाटा जाएगा राजस्व विभाग में कि इतने पद खाली रह गए, तब waiting list आ सकती है। आप सोचो आज waiting list निकाल दे, पॉसिबल ही नहीं है। कम से कम ज्वाइनिंग के एक डेढ़ महीने बाद आपको राजस्व विभाग में फाइल जाएगी पूरी कि इतने लोगों ने ज्वाइन किया, इतने लोगों ने ज्वाइन नहीं किया, उसके बाद आपको मालूम पड़ेगा कि भैया अब waiting list आएगी। ठीक है साथियों, तो कम से कम दो महीने ढाई महीने आपको इंतजार और करना पड़ेगा waiting list वालों के लिए। ठीक है साथियों, और तीन महीने भी करना सक-, पड़ सकता है, क्योंकि कब ये ज्वाइनिंग कराते हैं वो डिपेंड करेगा। तो तीन महीने तक वेट इंतजार करो और आपको waiting list के लिए मांग फिर जोरदार तरीके से उठाओ। दूसरा साथियों, पीएस साथियों की बात करें, पीएस साथी बेचारे धरना कर करके परेशान हैं, लेकिन मैं बार बार कहता हूँ कि सरकार बहुत ज़्यादा इनसेंसिटिव है, छात्रों की नहीं सुनती, रोज़गार से कोई मतलब नहीं है, इनको धर्म के नाम पे वोट मिल जाता है, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि रोज़गार बाहर में जाए, छात्र बाहर में जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो साथियों, आप अपनी मांग उठाते रहिए और हम आपके साथ हैं और आपको न्याय मिलना ही चाहिए। एक सौ अट्ठासी जो लोग हैं, उसके बाद उनको जो छात्र हैं उनको तो भर ही लीजिए, waiting list की ये तो बाद की बात है, आप जब हो जाएगा सारी चीज़ डाटा आ जाएगा तो उसके लिए waiting list की और मांग उठाई जाएगी। लेकिन प्रेजेंट में पीएस छात्रों का जो मुद्दा है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उनको न्याय मिलना चाहिए। ठीक है साथियों, और हम आपके साथ हैं। और साथियों ये रहा वीडियो, वीडियो अच्छा लगता है तो साथियों लाइक शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा दो, जिससे मेरी आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। ठीक है साथियों, बहुत बहुत धन्यवाद।